नमस्कार दोस्तों, एक मित्र ने पूछा है कि सीनियर एडवोकेट कौन होते हैं और किसको सीनियर एडवोकेट अपॉइंट किया जा सकता है, साथ ही सीनियर एडवोकेट को क्या सुविधाएँ मिलती हैं, इस बारे में कुछ बताइए। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं सीनियर एडवोकेट यानी वरिष्ठ अधिवक्ता कौन होते हैं इस बारे में। जुड़ जाइए इस लेक्चर से लास्ट तक और ध्यान से काम की बातों को सुनते रहिए। तो एडवोकेट्स एक्ट 1961 के सेक्शन 16 को देखें तो पता चलता है सीनियर एडवोकेट कौन हो सकते हैं और उनके संबंध में क्या प्रावधान है। इस धारा के तहत किसी अधिवक्ता को अपनी मंजूरी के बाद वरिष्ठ अधिवक्ता तब बनाया जा सकता है जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया या किसी हाई कोर्ट को ऐसा लगे कि वह इस पद का हकदार है। अधिवक्ता की क्षमता, बार में उसकी स्टैंडिंग, उसका ज्ञान, कानून में उसका अनुभव, ये बहुत सारे आधार हैं जिसके तहत किसी अधिवक्ता को वरिष्ठ अधिवक्ता या सीनियर एडवोकेट बनाया जा सकता है। एक लैंडमार्क जजमेंट है Indira Jaising versus Supreme Court of India का। इस मामले के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय ने वरिष्ठ अधिवक्ता चुने जाने की प्रथा को अपहोल्ड किया था और साथ ही यह भी सुनिश्चित किया था कि चुनाव की प्रक्रिया, मतलब किसी को सीनियर एडवोकेट चुने जाने की प्रक्रिया जो है, बनाए जाने की प्रक्रिया, ये पारदर्शी यानी कि ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। नए प्रोसीजर के तहत सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में एक स्थायी समिति यानी परमानेंट कमेटी होनी चाहिए जिसमें चीफ जस्टिस हों, दो सीनियर जज हों और एडवोकेट जनरल जो कि हाई कोर्ट में या अटॉर्नी जनरल जो कि सुप्रीम कोर्ट के लिए हों, इन सबको मिलाकर एक कमेटी बने और ये डिसाइड करें कि किसी एडवोकेट को सीनियर एडवोकेट का ओहदा दिया जाना चाहिए या नहीं। कोई एडवोकेट खुद सीनियर एडवोकेट बनने के लिए अपनी एप्लीकेशन इस समिति को भेज सकता है, जिसका कमेटी के सचिवालय द्वारा निरीक्षण किया जाता है। निरीक्षण के बाद समिति को एक रिपोर्ट भेजी जाती है, जिसके बाद एडवोकेट के अनुभव और साथ ही कितने मामलों की उसने पैरवी की है, जिसके फैसले आए हैं, पिछले पाँच साल में उनके केसेस में महत्वपूर्ण क्या जजमेंट्स आए हैं, उनके पब्लिकेशंस और उनकी पर्सनालिटी और कैरेक्टर, इन सब को ध्यान रखने के बाद कमेटी एक इंटरव्यू कंडक्ट करवाती है और उसके बाद ही किसी एडवोकेट को सीनियर एडवोकेट का ओहदा दिया जाता है। जिन एडवोकेट्स के एप्लीकेशन को मंजूरी नहीं मिलती है उनको दो साल का इंतजार करना पड़ता है, जिसके बाद वे दोबारा एप्लीकेशन दे सकते हैं। जिस दिन किसी अधिवक्ता को बतौर सीनियर एडवोकेट अपॉइंट होना होता है, उसके अगले दिन से ही वे कोर्ट में इस पद पर काम करना शुरू कर देते हैं। आपको बता दूँ कि एक सीनियर एडवोकेट की फीस एक साधारण एडवोकेट से ज़्यादा होती है। जहां किसी एडवोकेट को केस के लिए फीस मिलती है, वहीं सीनियर एडवोकेट को मामले की हर सुनवाई के लिए पैसे चार्ज करते हैं। आपको ये भी जानकारी दे दूं कि सीनियर एडवोकेट किसी कोर्ट में डायरेक्टली अपीयर नहीं होते, उन्हें हमेशा ही किसी अन्य एडवोकेट द्वारा एंगेज किया जाता है। सीनियर एडवोकेट की यूनिफॉर्म भी नॉर्मल एडवोकेट से अलग होती है, उन्हें अलग तरह के गाउन दिए जाते हैं। एक सीनियर एडवोकेट को अगर किसी हाई कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया जाता है तो सेवानिवृत्ति के बाद वो अपने राज्य के अलावा किसी भी अन्य राज्य में बतौर सीनियर एडवोकेट प्रैक्टिस कर सकते हैं। साथ ही यदि कोई सुप्रीम कोर्ट में सीनियर एडवोकेट है और उसे सुप्रीम कोर्ट का जज बना दिया गया है तो रिटायरमेंट के बाद वो सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस नहीं कर सकते। तो उम्मीद करता हूं कि आपको आज के इस ब्रीफ लेक्चर से जानकारी मिली होगी कि सीनियर एडवोकेट कौन होते हैं। सीनियर एडवोकेट का मतलब ऐसा एडवोकेट नहीं होता जिसको प्रैक्टिस करते हुए लंबा समय हो गया हो या जिसके बाल सफ़ेद हो गए हों या जिसके अंडर बहुत सारे जूनियर्स काम कर रहे हों। सीनियर एडवोकेट का मतलब ऐसे एडवोकेट से है जिसको कमेटी ने रिकमेंड किया है एज ए senior Advocate और वो उस ओहदे, उस पद पर काम कर रहे हों। मुझे उम्मीद है कि आज का ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा और आपको कुछ नई बातें सुनने समझने के लिए मिले होंगी। ऐसे ही और जानकारी के लिए जुड़े रहना है आपको अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha से। नमस्कार, जय हिंद।